आप सबका स्वागत है इसके लिए हमें चाहिए एक पेपर पैंसिल रूलर वी नीट एक्रिलिक पेंट्स वी नीट ब्रश तो ट्रिपल सेरो नंबर ब्रश का होना बहुत जरूरी है क्योंकि उसी से सारा फाइन लाइन वर्क हो पाएगा सो लेट्स स्टार्ट अब हम शुरू करते हैं अब हम मुकुट बनाना सीख रहे हैं यह वनवन सेंटिमीटर लिया मैंने अब यह मैं हाफ आफ सेंटिमीटर ले रहे हैं और मैं इसको इस तरीके से गोल मैंने घुमा दिया इसके बाद मैं थोड़ा सा दोनों साइट कर लेके आई हम फिर से मेजर कर लेंगे ताकि हमारा डिस्टेंस बराबर रहे 0.7 and here also 0.7 इसके बाद हम नीचे दूसरा हिस्सा लेके आ रहे हैं यह कर हो गया अब मैं यहां डिस्टेंस बढ़ा रहे हूं दोनों साइट मैंने एक-एक कर दिया है यहां पर हम दो-दो कर रहे हैं तू-डो सेंटिमेटर अ बोथ द साइट and in between 1.5 so we'll extend this we have come till here now next is we have to bring it back we take it back here we have made a different line then here we have made it to us पार्ट हमारा हो गया अब हम इसको हम इतना ले आए अब मैं इसको बढ़ाऊं की एक छोटे सी यहां पत्ती बना रहे है और पहले हम इसको दोनों साइट 1.5, 1.5 रखेंगे यह हमारे कर्वा गए है अब हम इसको टूत this video today 2 cm to 2 cm then ultimately here 3 cm so 6 and this now below one जो बाकी खाली जगे बच्ची है उसमें हम चैक बना रहे हैं यह उल्टा लोटस है है इंवर्ट लोटस तुछिए इंवर्ट लोटस के लाइन खगा प।ॉ झाल झाल इसको अगर हम पट्टा चित्रा बनाएंगे तो हम इसकी चारों तरफ यह बनाएंगे यह हमारा किरीटम बनेगा मुकुट और इसमें पट्टा चित्रा में हम यह लाइन्स भी देंगे और मैं अभी करके दिखा देते हूं बेस यलो कलर का होगा खोटी खोटी लाइने, small lines, not very big ones बेस्टा बनाएंगे यह वाइट पेंट है अब हम इस करीटम को पट्टा चित्रा मुकुट बना रहे हैं पट्टा चित्रा में वाइट कलर का बहुत यूज है पट्टा चित्रा में वाइट बना हमारा किरीटम बन गया है, बुकुट बन गया है मुझे उमीद है कि आप लोगों को ये पसंद आया होगा नन्यवाद, नमस्ते